दोस्तों, हम सब लोगों के घर में fmcg product इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को ये नहीं पता होता कि fmcg क्या होता है। तो आज के इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि fmcg क्या होता है। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग कौन सी सिटी में रहते हो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya dot com तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो अब हम जान लेते हैं कि fmcg का full form क्या होता है। तो दोस्तों, fmcg का full form होता है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, ये इसका फुल फॉर्म है और हिंदी में इसे तेज़ी से बिकने वाली वस्तु भी कहते हैं। तो ये तो हो गया fmcg का फुल फॉर्म। और अब जानते हैं कि fmcg क्या होता है। दोस्तों, fmcg का मतलब ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिनको ग्राहक के द्वारा अधिक मात्रा में खरीदा जाता है। जो प्रोडक्ट हमारे रोजाना जीवन में इस्तेमाल किए जाते हैं उन प्रोडक्ट को fmcg product कहते हैं। तो अब जानते हैं कि fmcg product क्या होता है। दोस्तों, जिन प्रोडक्ट का हमारे दैनिक जीवन में रोज ब रोज इस्तेमाल किया जाता है वैसे प्रोडक्ट को हम fmcg product कहते हैं। fmcg product हर घर में इस्तेमाल किए जाते हैं। fmcg product की कीमत बहुत ही कम होती है और इस वजह से ये मार्केट में बहुत ही जल्दी बिक भी जाते हैं। तो अब जानते हैं कि fmcg product कौन-कौन से होते हैं। तो दोस्तों, fmcg के अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं। यहाँ पर आपको जानकारी देने के लिए हमने कुछ प्रोडक्ट के नाम बताए हैं, जैसे कि चॉकलेट fmcg के अंदर आता है, उसके बाद दूध और दही, फल और सब्जियाँ, जूस, सॉफ्ट ड्रिंक, साबुन, वॉशिंग पाउडर, टूथब्रश और सौंदर्य प्रसाधन। तो ये सारे प्रोडक्ट जो है वो fmcg के अंदर ही आते हैं, जिन्हें बहुत सारी कंपनियां बनाती है। अब जानते हैं कि fmcg company क्या होती है। तो जो कंपनी fmcg के प्रोडक्ट्स को बनाती है उस कंपनी को fmcg कहते हैं। और अब जानते हैं कि भारत में कितनी fmcg कंपनियां मौजूद है। तो दोस्तों, भारत देश में बहुत सारी fmcg कंपनियां मौजूद है जो कि fmcg के प्रोडक्ट बनाती है। लेकिन यहां पर हमने आपको कुछ fmcg company के नाम बताए हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो सबसे पहला नाम है हिंदुस्तान यूनिलीवर। दोस्तों, हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी भारत की सबसे बड़ी fmcg company है। उसके बाद है Parle, Britannia, Colgate, ITC, Amul, Emami और नेस्ले इंडिया। तो ये सारी fmcg कंपनियाँ हैं जो कि हमारे दैनिक ज़रूरत के यानी कि fmcg के प्रोडक्ट बनाती है। आप लोगों ने भी इनमें से किसी ना किसी कंपनी का प्रोडक्ट एक बार जरूर यूज़ किया होगा। तो कौन सा प्रोडक्ट आपने इस्तेमाल किया है ये मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि fmcg kya hai और FMCG का full form क्या होता है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।